Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर करने वाले हैं DFCCIL exam के लिए जो आपका मार्केटिंग मैनेजमेंट का पर्टिकुलर सेक्शन है। और इससे पहले कि आपने अगर क्लासेस नहीं देखी है तो एक एक करके फटाफट देख के आओ। और आज की लेक्चर नंबर आपका ट्वेल्व है, शुरू करते हैं आज के लेक्चर को सीधा, ठीक है। तो देखो भाई, आपने यहाँ पे जो आप पढ़ रहे थे वो बेसिकली आप क्या पढ़ने लग रहे थे, यहाँ पे हम कोर मार्केटिंग कंसेप्ट को देख रहे थे, ठीक है। क्या होते हैं कोर मार्केटिंग कंसेप्ट आपके? नीड, वांट एंड डिमांड हो गया, ये सब हम समझ चुके हैं। टारगेट मार्केट हो गया, पोजीशनिंग के बारे में आपको समझा चुका हूँ। अब सेगमेंटेशन का जो पार्ट है ना, यहाँ से यार बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए हैं, इसके लिए इसलिए हमने इसको ना अलग-अलग अच्छे से डिटेल में कर लिया। तो जहाँ से जो भी क्वेश्चंस बन रहे हैं उनको मैं पूरा का पूरा आपको करा दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो सेगमेंटेशन के पार्ट में आपने देखा कि सेगमेंट करने के लिए किसको भाई, कंज्यूमर मार्केट को, ठीक है ना, जो आपका कंज्यूमर मार्केट है उसका सेगमेंटेशन करने के लिए हमने चार बेस बनाए थे। उन चार बेस में से हम तीन बेस पढ़ चुके हैं। आपका जोग्राफिकल हो गया, डेमोग्राफिक हो गया, फिर आपका थर्ड नंबर पे कौन सा आया था, साइकोग्राफिक आया था। Then आपका फोर्थ नंबर पे अब कौन सा आता है, बिहेवियरल। तो हमें ये लास्ट वाला सेगमेंटेशन समझना है, इसमें किस किस टाइप का सेगमेंटेशन होता है, क्या चीज़ें यूज होती हैं, कौन से इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, ठीक है। शुरू करते हैं फिर इसको। और फोर्थ नंबर का आपका ये सेगमेंटेशन होने वाला है। बेसिकली आपको इसका ये ब्रेकडाउन भी समझना है, तो ये भी एक बार आपका क्लियर करा देता हूँ, तो आपका ये पूरा रैपअप हो जाएगा, ठीक। चलो फोर्थ नंबर का हमारा कौन सा है, बिहेवियरल। कौन सा हो जाएगा, बिहेवियरल सेगमेंटेशन, बिहेवियरल सेगमेंटेशन। और ये किसका सेगमेंटेशन है, कंज्यूमर मार्केट का, ध्यान रखना, क्योंकि सेगमेंटेशन आपका कंज्यूमर मार्केट का भी होता है और सेगमेंटेशन आपका जो बिजनेस मार्केट्स होते हैं ना, कंज्यूमर मार्केट का मतलब समझ रहे हो, जहां पे आपका डायरेक्ट जो पर्सन जैसा यूज करना है वो खरीदेगा प्रोडक्ट को और यूज करेगा। बट कुछ बिजनेस भी होते हैं ना, याद आ रही है ना बी टू बी वाली बात, तो कुछ बिजनेस भी होते हैं जिनका सेगमेंटेशन किया जाता है। वो हल्की सी बात है, बस वो हमें पाँच दस मिनट में पढ़नी है, हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलो बिहेवियरल सेगमेंटेशन समझते हैं। इसके लिए आप पहले तो कुछ लिखो, ठीक है, लिखाता हूँ थोड़ा सा, फिर समझते हैं इसको क्या, इसमें क्या चीज़ें हैं। तो इन दिस टाइप लिखो, यहाँ पे क्या लिखोगे, in this type of segmentation, in this type of segmentation, यानी कि ये जो टाइप का सेगमेंटेशन होता है, यहाँ पे डिट्टो कर लेना, क्या आपका जो मार्केटर्स होते हैं, ठीक है ना, मार्केटर्स, ये जो आपका सेगमेंटेशन किया जा रहा है ना, ये कर कौन रहा है, ये आपका मार्केटर कर रहा है, ठीक है। तो मार्केटर क्या करते हैं, किस बेसिस पे डिवाइड करते हैं, मार्केटर्स डिवाइड, मार्केटर्स डिवाइड जो भी उनका मार्केट है, कंज्यूमर का मार्केट है, बायर्स का मार्केट है, तो divide the market on the basis of, market on the basis of, थोड़ा सा नीचे आते हैं, ऑन the basis of. अब देखो किस किस के बेसिस पे, नीचे आ जाते हैं, एक बार इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। देखो किस किस के बेसिस पे, सबसे पहला आपका हो जाता है on the basis of use of occasion, ठीक है ना, यानी कि जो आपका कस्टमर है उसका बिहेवियर की। अब देखो बिहेवियरल सेगमेंटेशन में किसकी बात की जाएगी, हम यहाँ पे कंज्यूमर है जो हमारा या फिर कस्टमर है उसके बिहेवियर की बात करेंगे। बिहेवियर हमें कैसे पता चलेगा, वो किसी पर्टिकुलर ओकेशन में कैसे यूज, कैसे वो बिहेव करता है। जैसे कि आप जैसे ही होली आएगी तो आपका बिहेवियर कैसा हो जाएगा, कलर वगैरह खरीदने लग जाओगे आप, और जो पिचकारियाँ वगैरह होती हैं वो खरीदोगे। दिवाली या धनतेरस आएगा तो आप यहाँ पे गोल्ड या सिल्वर की खरीदारी करने लग जाओगे। तो ये क्या है, आप उस ओकेजन पे क्या यूज़ कर रहे हो, ठीक है। और इसके अलावा आपका जो बेनिफिट सॉर्ट होता है, ठीक है ना, जो आपको बेनिफिट्स मिल रहे हैं, इसके बाद अभी मैं बताऊंगा। ये जो मैं लिखवा रहा हूँ ना, ये क्या है, फैक्टर्स हैं। ये जो आपका बिहेवियर का बेस होता है ना, इसमें क्या-क्या फैक्टर काम करते हैं, ठीक है। आपका यूजर स्टेटस का फैक्टर होता है इसमें, कौन सा होता है, यूजर स्टेटस, कि जो भी आपका अगला पर्सन जो यूजर है या फिर जो आपका कंज्यूमर है उसका क्या स्टेटस है। अभी समझ में आएगा, अभी समझाऊंगा कि यूजर स्टेटस का मतलब क्या होता है, क्लियर है। फिर एक फैक्टर इसमें आपका निकल के आता है यूजर रेट का, ठीक है ना, किसका आता है, यूजर स्टेटस हो गया, यूजर रेट हो गया। फिर आपका आता है लॉयल्टी स्टेटस, क्या होता है हमारा यहाँ पे लॉयल्टी स्टेटस। ये सभी क्या है, फैक्टर्स हैं बिहेवियरल सेगमेंटेशन के, ठीक है। फिर आपका बायर की readiness stage, buyer readiness stage क्या होती है भाई, बायर रेडीनेस स्टेज लिख लो भाई यहाँ पे, ठीक है, बायर रेडीनेस स्टेज। अभी ये सारे टर्म्स मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तो इसमें आपको क्लैरिटी आ जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। And the attitude, and the attitude towards the product, attitude towards the product, यानी कि जो भी प्रोडक्ट यहाँ पे लॉन्च किया गया है आपकी कंपनी के द्वारा, उसके प्रति कस्टमर का एटीट्यूड क्या है, ये आपका, ये अब याद रखना एटीट्यूड है जो कस्टमर का, किसके, अ, किसके टूवर्ड्स, प्रोडक्ट के टूवर्ड्स, वो किसमें आता है, बिहेवियरल सेगमेंटेशन में आता है, ठीक है ना। और देखो एक बार यहाँ पे आपको एक छोटी सी लाइन और लिखनी है, इसमें कई सारे टर्म्स आपके इंक्लूड हो जाएंगे। ये तो जो ऊपर मैंने फैक्टर्स लिखाए हैं ये आपको सीधा एग्जाम में देखने को मिलेंगे कि यूजर रेट किसके अंदर आता है, यूजर स्टेटस किसमें आता है, लॉयल्टी स्टेटस किसमें आता है, ये तीनों टर्म्स पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, ठीक है, याद रखना इनको तो अच्छे से। अभी मैं समझाऊंगा अभी क्या-क्या होते हैं। अब देखो इन दिस सेगमेंटेशन, ये आप स्टार्टिंग में लाइन डाल लेना, क्या लिखोगे यहाँ पे, इन दिस सेगमेंटेशन, ठीक है। तो इस सेगमेंटेशन में क्या होता है, मार्केटर, एक तो आपने ये पॉइंट देख लिया कि मार्केटर किन किन पॉइंट्स पे इनको, आ, आपका अलग अलग करेंगे। Marketer divide the market on the basis of, market को किस हिसाब से डिवाइड करते हैं। अब यहाँ पर मैं जो आपको लिखा रहा हूँ ध्यान से देखना, एक तो आपका ये एस्पेक्ट हो गया, दूसरा एस्पेक्ट क्या है इसका, इन दिस, आपका behavioural segmentation marketers divide, marketers, marketers divide, marketers क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं बायर्स, ठीक है। वहाँ पे आपका क्या था, मार्केटर, जो मार्केट था बेसिकली उसमें बहुत बड़ा, इसमें हमने अलग-अलग एक पार्टीशन टाइप कर दिया। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आपको ये बस ये पॉइंट याद रखने हैं ये बताया। इसमें बहुत बड़े-बड़े फैक्टर्स इंक्लूड करेंगे हम, जो आपको अभी मैं लाइन लिखा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। Buyers on the buyers groups, ठीक है ना, बायर के जो ग्रुप्स होते हैं, buyer groups on the basis of, on the basis of किसके बेस पे भाई, बेसिस ऑफ देयर नॉलेज, ठीक है ना, बेसिस ऑफ देयर नॉलेज, उनकी जो भी नॉलेज है यानी कि उनकी जो जानकारी है, ठीक है, नॉलेज ऑफ। फिर आपका एक आ जाता है attitude towards, attitude towards, then यहाँ पे आपका थर्ड जो वर्ड यूज होगा ये हो जाएगा अपना यूज ऑफ, ठीक है, use of and response of the product, and response of the product. Clear है? तो इस चीज को आप समझते हैं। बेसिकली जब भी हम बात करेंगे बिहेवियरल सेगमेंटेशन की, हमने क्या देखा, अपना जो भी कस्टमर है वो कैसा बिहेव कर रहा है, हमें उसका बिहेवियर ऑब्जर्व करना है। तो मार्केटर्स क्या करते हैं, ये जो बायर्स हैं हमारे, इनको किस बेस के ग्रुप में डिवाइड करेंगे, उनका जो किस बेसिस पे करते हैं, उनकी जो नॉलेज है यानी कि किसी भी प्रोडक्ट के बारे में, ये सभी की सभी बातें किसके रिस्पेक्ट में की जा रही हैं, एक प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में की जा रही हैं कि एक जो कस्टमर है उसको क्या जानकारी है प्रोडक्ट की, उसका एटीट्यूड कैसा है प्रोडक्ट को लेकर के, उसको इस प्रोडक्ट का यूज़ क्या है और उसका रिस्पॉन्स कैसा रहने वाला है, ठीक है। ये सभी किसमें देखा जाता है, आपका बिहेवियरल सेगमेंटेशन में देखा जाता है। और अगर मैं और भी आपसे बताऊं कि क्या-क्या हमारे यहाँ पे फैक्टर्स काम करते हैं इन सभी का, ये तो बेस बन गया अपना जो मैंने नीचे बताया कि कस्टमर की नॉलेज क्या है, कस्टमर को नीड एंड बेनिफिट क्या होने वाले हैं, ठीक है। अब ये फैक्टर्स हैं उसके अलग-अलग कि भाई उसकी बेनिफिट्स एंड नीड्स लिखो ऐसे, ठीक है। जो भी उसके नीड्स एंड बेनिफिट हैं, user status, user rate, loyalty status, buyer readiness stage हो गई, तो ये सभी क्या होते हैं, फैक्टर्स होते हैं जिनके बेसिस पे डिवाइड किया जा सकता है। समझना अब यहाँ पे यूजर स्टेटस का, या फिर सबसे पहले हम लॉयल्टी स्टेटस की बात करते हैं, ठीक है। किसकी बात करते हैं, लॉयल्टी स्टेटस की। तो लॉयल्टी स्टेटस का क्या मतलब है और क्या इसके अंदर और चीज़ें आती हैं। तो बेसिकली जब भी मार्केटर यहाँ पे लॉयल्टी की बात करते हैं, इन्होंने क्या बोला भाई, जो भी लॉयल्टी स्टेटस है ना इसे चार पार्ट्स में डिवाइड कर दो। पहला वाला क्या हो जाएगा, पहले वाले कैटेगरी हो जाएगी हार्ड कोर लॉयल्स की, ठीक है। पहले वाले क्या हो जाते हैं, हार्ड कोर लॉयल्स। दूसरे वाले होते हैं स्प्लिट लॉयल्स। क्या होते हैं आपके स्प्लिट लॉयल्स। और अगर आपसे कभी ये क्वेश्चन पूछा भी जाए कि मार्केटिंग में जो लॉयल्टी स्टेटस है वो कितने टाइप का होता है, चार टाइप का होता है, याद रखना है। स्प्लिट हो गया, देन आपका शिफ्टिंग लॉयल्स होते हैं। क्या होते हैं भाई, शिफ्टिंग लॉयल्स होते हैं। देन फोर्थ नंबर पे आ जाता है आपका स्विचर्स। क्या आ जाते हैं भाई, स्विचर्स आ जाते हैं। अच्छा, इन चारों में कौन कौन से कौन आ, मतलब क्या इनकी बेसिक डेफिनेशन होती है, ये भी लिखना है आपको। हार्डकोर लॉयल का मतलब क्या है, इसका मतलब होता है कि एक कस्टमर है जो कि अपनी जिंदगी भर यानी कि वो सारे टाइम तक एक ही ब्रांड का यूज करता है। तो यहाँ पे ऐसा लिख लो कि कस्टमर Customer who buys customer who buys only one brand, ठीक है ना, only one brand all the time, यानी कि वो क्या करेगा, बस एक ही ब्रांड पूरे लाइफ भर वो यूज करता रहेगा। सपोज करो जैसे मैंने यहाँ पे ऐसे जो अब ये जो हार्डकोर लॉयल्स बनते हैं ये कहाँ पर बनते हैं आपको, जैसे टूथपेस्ट हो गया, आपने मोस्टली देखा होगा कि हम अगर एक टूथपेस्ट लेते हैं तो वही लेने की आदत हो जाती है। अगर आप कोलगेट यूज़ कर रहे हो तो आप मोस्ट प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि आप अपनी पूरी लाइफ भर कोलगेट ही यूज़ करते रहो, ठीक है, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। या फिर जैसे कि हम कोई सोप यूज़ कर रहे हैं तो कई लोगों को आदत होती है कि वो अपनी लाइफ टाइम एक ही सोप यूज़ करते रहेंगे, ठीक है। लाइफ टाइम का <clears throat> लाइफ टाइम का मतलब होता है कि आपने जब आप अपने सामान खरीदने की आ, उसमें आ जाओगे, एक जो स्टेज होती है, ठीक है, अभी नहीं, अभी तो आप पढ़ रहे हो, अपना जो भी है आपको जो फैमिली प्रोवाइड करेगी वो यूज़ करोगे, लेकिन जब आप खुद लेना स्टार्ट करते हो चीज़ों को, या फिर आपने देखा होगा आपके फादर कोई चीज़ यूज़ करते हैं तो वो एक ही ब्रांड लेके आते हैं हर बार, क्योंकि ये क्या हो जाती है एक तरीके से हार्डकोर लॉयल्टी बिल्ड हो जाती है, ठीक है। तो जो लोग क्या करते हैं एक ही ब्रांड को हमेशा यूज़ करते रहते हैं। देन स्प्लिट लॉयल्टी क्या होती है, ये होता है कि ये वो कस्टमर्स होते हैं, customers who are who are loyal to loyal to two और मोर, ठीक है ना, यानी कि ये वो कस्टमर होते हैं जो कि दो या फिर दो से ज्यादा ब्रांड्स के लिए लॉयल रहते हैं, ठीक है ना, ये एल लिखा हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ, सपोज करो आप हो, आपने क्या किया, सोप हो गया, ठीक है ना, यहाँ पे सोप का एग्जांपल लेते हैं। सोप हुआ तो मैं क्या करता हूँ कि सोप मैं तीन ब्रांड का लेना स्टार्ट कर दिया मैंने। मैं यहाँ पे लक्स का सोप भी यूज़ करता हूँ, मैं यहाँ पे नंबर वन भी यूज़ करता हूँ, मैं यहाँ पे जो अपना क्या बोलते हैं इसको, सिंथॉल हो गया, सिंथॉल भी यूज़ करता हूँ, ठीक है। यानी कि मैं अलग अलग टाइप के सोप यहाँ पे यूज़ करता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैंने किसी भी सोप को यूज़ करना छोड़ दिया हो, ठीक है ना। यानी कि मैं यहाँ पे एक लैप्स्ड कस्टमर तो बन सकता हूँ। देखना यार यहाँ पे चीज़ें कैसे रिलेट हो रही हैं। जो स्प्लिट लॉयल होते हैं, जो स्प्लिट लॉयल होते हैं ये आपके लैप्स की कैटेगरी में आ सकते हैं क्या? क्या ये लैप्स्ड कस्टमर बन सकते हैं? हाँ, ये लोग लैप्स्ड कस्टमर बन सकते हैं क्योंकि इनकी फ्रीक्वेंसी जो है वो कम हो जाएगी, बिकॉज ये सारी ब्रांड्स के साथ लॉयल हैं तो कहीं ना कहीं इनकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। इसको बोला जाता है स्प्लिट लॉयल, ठीक है। देन शिफ्टिंग लॉयल का मतलब क्या होता है, अब ये समझ में ही आ रहा होगा, ये वो कस्टमर होते हैं, तो यहाँ पे लिख लो एक बार, customer who customer who shift who shift loyalty from one brand to another, loyalty from one brand one brand to other, यानी कि एक ब्रांड से अदर ब्रांड पे ये शिफ्ट होना स्टार्ट कर चुके हैं। जैसे कि सपोज करो मैं पहले जो यहाँ पे हम क्या एग्जांपल ले लें, चलो भाई इस क्लॉथिंग का मैं यहाँ पे एग्जांपल लेके बताता हूँ आपको। सपोज करो मैं पहले क्या करता था कि जो रेमंड है, रेमंड्स के ही मैं यहाँ पे हमेशा कपड़े यूज़ किया करता था, ठीक है, जो क्लॉथ होते थे। बट यहाँ पे अब मैंने धीरे धीरे अपने आप को शिफ्ट करना किस पे स्टार्ट कर दिया है, मैं मान्यवर की क्लॉथिंग लेना मैंने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे शिफ्ट कहाँ से कर रहा हूँ, रेमंड से लेकर के मैं अपना जो मान्यवर है उस पर शिफ्ट करने लग गया हूँ। इसको बोलते हैं शिफ्टिंग लॉयल्टी, ठीक है, ज़्यादा टफ नहीं है ये तो। स्विचर्स का मतलब क्या है, अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा था, हार्डकोर लॉयल क्या है, ये कभी अपनी ब्रांड को छोड़ ही नहीं रहे हैं। स्प्लिट क्या है, ये अपना दो तीन ब्रांड पे टिके हुए हैं और फिर शिफ्टिंग क्या है, धीमे धीमे इसने शिफ्ट करना स्टार्ट कर दिया। और जो लास्ट वाला है ना, इसकी कोई लॉयल्टी है ही नहीं ब्रांड के साथ, ठीक है ना। जो स्विचर होते हैं, they they show no loyalty, they show no loyalty with the brand, यानी कि ये अपनी ब्रांड के साथ कोई लॉयल्टी नहीं दिखाते, they show no loyalty with brand, यानी जो भी ब्रांड है उसके साथ इनकी कोई लॉयल्टी नहीं है। बस एक बार जो प्रोडक्ट यूज़ करना है एक बार ले लिया, उसके बाद लेंगे नहीं लेंगे कुछ हमें पता नहीं है, ठीक है। तो ये होते हैं स्विचर्स। अब बेसिकली ये जो आप स्टेटस देख रहे हो ये इनका क्या है, ये बिहेवियर ही तो है आपकी। एक टूथपेस्ट आप बार बार सेम ब्रांड का यूज़ करते जा रहे हो, ये क्या है आपका बिहेवियर है। या फिर आप दूसरी अलग अलग कंपनी से ले रहे हो, या फिर आप शिफ्ट हो रहे हो, या फिर आप ले एक कंपनी से किसी पर्टिकुलर कंपनी पर टिके ही नहीं हो, तो ये क्या, ये हो क्या रहा है, ये आपका बिहेवियर ही तो है। इन सभी का बेस क्या है, बिहेवियरल सेगमेंटेशन है, ठीक है। बात की गहराई तक पहुंचे कि नहीं पहुंचे, तो ये होता है लॉयल्टी स्टेटस। नाउ अगर मैं आपसे बात करता हूं यहाँ पे, देखो यूजर स्टेटस के बारे में बात करते हैं कि यूजर स्टेटस में क्या चीजें हैं, ठीक है, समझो इसको ध्यान से। अब अब इसमें भी जो यूजर स्टेटस है इसे भी आपका अगेन हमने यहाँ पे इसे फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। पहले वाले क्या होते हैं, नॉन यूजर्स होते हैं, ठीक है। पहले वाले क्या हो गए आपके, नॉन यूजर्स हो गए। दूसरे वाले हो गए हमारे यहाँ पे एक्स यूजर्स। तो इसका मतलब क्या है यूजर स्टेटस का, कि हमें बताता है कि हमारा जो भी बायर है या फिर जो यूजर है या फिर हमारा जो कंज्यूमर है वो किस टाइप का है, ठीक है, या फिर हम जिसको टारगेट कर रहे हैं वो किस टाइप का हमारा प्रोस्पेक्ट है, ठीक है। समझना आप ध्यान से। नॉन यूजर हो गया, एक्स यूजर हो गया, पोटेंशियल यूजर हो जाता है, इसी में आपका क्या आ जाता है, पोटेंशियल यूजर आ जाता है। देन आपका लास्ट नंबर पे कौन सा आ जाता है, फर्स्ट टाइम यूजर, ठीक है, ये आ जाता है आपका फर्स्ट टाइम यूजर। और फिर एक और होता है इसमें आपका रेगुलर यूजर, है ना, ये रेगुलर भी तो रहेगा एक आपका, क्या होता है, एक आपका रेगुलर यूजर होता है। अब जरा इसको ध्यान से समझना, यूजर स्टेटस समझना किसी भी मार्केटिंग टीम के लिए क्यों जरूरी है और ये हम किस बेस पे पता करते हैं यूजर स्टेटस। ये जो सेगमेंटेशन किया गया, ये जो यूजर स्टेटस फैक्टर है किसका बना हुआ है, ये बिहेवियरल का बना है। क्योंकि ये जो भी है आप किसी भी कंपनी से जब अप्रोच कर रहे हो, किसी भी कंपनी से आप कोई सामान खरीद रहे हो, उसमें आपने अगर रेगुलरली यूज़ किया तो ये आपके बिहेवियर के बारे में बता रहा है। फर्स्ट टाइम यूज़ किया, अगेन ये बिहेवियर है। अगर आप पोटेंशियल यूज़र हो, बिहेवियर है। समझना इसमें इन सभी के बीच में डिफरेंस क्या है, ठीक है ना। बड़े ही ध्यान से आप एग्जाम्पल को समझना। जब भी मैं आपसे पोटेंशियल यूजर की बात करूंगा, पोटेंशियल यूजर का मतलब क्या होता है, इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन लिखो, ठीक है।
कस्टमर्स, क्या लिखोगे यहाँ पे, कस्टमर्स, वो customers who will, customers who will क्या होगा भाई, जो कि, अ, become users, who will become users, जो कि क्या बनेंगे, कभी ना कभी यूजर बनेंगे। एट एनी, uh, यहाँ पे आप क्या लिखोगे, at any life stage, any life stage, या फिर आपका किसी एनी लाइफ स्टेज और लाइफ इवेंट, ठीक है ना, यानी कि किसी भी लाइफ के स्टेज पे या फिर ज़िंदगी के किसी एक पड़ा-, अ, पड़ाव पे आके ये क्या बन सकते हैं आपके कस-, ये जो कस्टमर है वो आपके यूज़र बन सकते हैं। अब इसका एग्जांपल समझना आप, काफ़ी सारी कंपनीज होती हैं कुछ जो, अ, अब एक चीज़ तो आप पहले ये समझो कि कोई भी कंपनी होती है तो उसकी कई सारी ब्रांचेस होती हैं। जैसे कि अगर मैं गूगल की बात करूं तो गूगल भी एक ब्रांच है किसका, अल्फ़ाबेट का, ठीक है। और अगर आप ये ओप्पो, ये मोबाइल कंपनीज देखोगे तो ओप्पो है आपका, रियलमी है, रेडमी है, ये सभी भी एक कंपनी का पार्ट है, वीवो हो गया, ये सभी एक ही कंपनी के पार्ट हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे होता क्या है ना, कोई कंपनी है, सपोज करो एक एग्जांपल दे रहा हूँ, बड़े ध्यान से सुनना, कोई, आ, कोई एक, वेट अ सेकेंड, हाँ, तो कोई एक आपकी मदर टू बी है, यानी कि कोई माँ बनने वाली है। अब वो धीमे धीमे क्या है, इस टाइप के प्रोडक्ट्स को सर्च करती हैं। जब वो मदर टू बी हैं तो अभी बच्चा नहीं हुआ है, ठीक है, धीमे धीमे वो बच्चे के बारे में सर्च करेंगी कि बच्चा होगा तो उसे, अ, बच्चों वाली उन्हें एक्सेसरीज चाहिए होंगी, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या है, किसी एक लाइफ इवेंट के बाद वो बच्चा होगा और ये जो मार्केटर्स होते हैं वो ऐसे कस्टमर्स को पहचानते हैं, देखते हैं कि भाई अब कहीं ना कहीं इनको कुछ टाइम के बाद या फिर किसी एक लाइफ स्टेज में हमारे प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ने ही वाली है इन नियर फ्यूचर, यानी कि इस पास वाले ही फ्यूचर में। तो ये लोग क्या करते हैं, बहुत सारे एड्स दिखाते हैं आपको, बहुत सारे ऑफर्स दे देंगे, ठीक है। क्या करेंगे, ऑफर दे देंगे या फिर बहुत सारे डिस्काउंट दे देंगे और बहुत सारे एड्स जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तो इससे क्या होगा, वो जो आपका कस्टमर है कहीं ना कहीं उसको यूज़र तो बनना ही है, तो आपके जो प्रोडक्ट्स हैं उनको वो यूज़ करने लगेगा, क्योंकि आपको पता है ये जो हमारा, अ, सामने कस्टमर बैठा हुआ है इसे कहीं ना कहीं तो यूज़ करना है। जैसे जब बच्चा पैदा होगा तो डायपर वगैरह हो गए या फिर जो, अ, छोटे बच्चों के लिए और भी प्रोडक्ट्स यूज़ किए जाते हैं, सेरेलैक वगैरह, है ना, तो वो यूज़ तो करने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए क्या हो गया, पोटेंशियल यूज़र हो गया। समझ में आया पोटेंशियल यूज़र क्या होता है, क्लियर हुआ क्या? अब देखो यहाँ पे नॉन यूजर क्या होता है, नॉन यूजर्स वो होते हैं, अब देखो इसका यूजर स्टेटस, ये लोग जब सेगमेंटेशन करते हैं ना तो क्या बोलते हैं भाई यूजर स्टेटस क्या क्या है, इसी यूजर स्टेटस के अंदर आता है पोटेंशियल यूजर। अब इसका ये जो पर्टिकुलर जैसे कोई मदर टू बी है तो उनका यूजर क्या हो गया कि हमारी पोटेंशियल यूजर है, समझ रहे हो, क्योंकि एक टाइम के बाद बच्चा होगा और फिर हम उनको प्रोडक्ट जो है अपने चिपकाने स्टार्ट करेंगे। बात की गहराई तक पहुंचेगी नहीं पहुंचे। फिर यहाँ पे मैं नॉन यूजर्स की बात करता हूँ। कुछ आपकी कंपनी के ऐसे भी कस्टमर होंगे जिनको जो आपकी कंपनी प्रोडक्ट बना रही है उसका उसे यूज ही ना हो और तब भी उसका जो डेटा है वो आपके पास आ रखा है, ठीक है। अब डेटा तो हमारे पास आ रखा है तो उसको कहीं ना कहीं तो क्लासिफाई करना पड़ेगा, उसका बिहेवियर का एक कोई ना कोई स्टेटस तो होगा ना, तो उसका स्टेटस हम किसमें डाल देते हैं कि हमारा ये प्रोडक्ट जो है इसका यूजर, इसका इसको कोई यूज नहीं करना है, ठीक है। तो ये आ जाता है आपका नॉन यूजर में।
अब आप कहोगे सर हमें ऐसी लिस्ट प्रिपेयर करने की ज़रूरत ही क्या है जब वो हमारा सामान यूज़ ही नहीं कर रहे। डियर, अब जैसे कि नया कस्टमर अगर हमें बनाना होगा तो वो होगा तो नॉन यूज़र ही ना। अब हमें यहाँ पे ये स्टडी किया जाता है इस लिस्ट से, जब यूज़र स्टेटस नॉन यूज़र का आता है कि ये बंदा जो है वो यूज़ क्यों नहीं कर रहा है, ऐसी क्या प्रॉब्लम है। हो सकता है कि उसे उस चीज़ की नीड हो जो आपकी कंपनी बनाती है, बट वो उसकी वांट ही ना पैदा कर पा रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। तो आप उसके अंदर क्या करेगा मार्केटर, वांट पैदा करेगा, क्योंकि वो मार्केटर जो है वो नीड तो पैदा कर नहीं पाएगा, तो वो क्या करेगा भाई, वांट को पैदा करेगा उस नॉन यूजर के अंदर। क्लियर है, इसलिए आपका ये इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पे होते हैं आपके फर्स्ट टाइम यूजर्स। तो फर्स्ट टाइम यूजर्स क्यों इंपॉर्टेंट है किसी भी आपकी कंपनी के लिए? मार्केटर्स क्या करते हैं, अब उनको नए नए कस्टमर चाहिए। अब जैसे ये नॉन यूजर था, इसको धीमे धीमे क्या किया, इसकी जो भी नीड थी उसके अंदर हमने वांट जगाई। उसको वांट कैसे जागेगी, वांट हमने कैसे जगाई भाई, इसको हमने ऑफर दे दिया, डिस्काउंट दे दिया, बोला कि ये प्रोडक्ट अच्छा है, अच्छे अच्छे एड्स दिखा दिए, इसको बार बार ऐड दिखा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे करके इसने हमारा प्रोडक्ट ले लिया, तो हमारी ये लिस्ट में आ जाएगा अब ये फर्स्ट टाइम यूजर कि इसने हमारा प्रोडक्ट फर्स्ट टाइम लिया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा कि अगर धीमे धीमे हम इसको अच्छा प्रोडक्ट देते जाएंगे, इसमें हम सीआरएम अप्लाई कर देंगे अब, तो अब ये हमारा क्या बन जाएगा, रेगुलर यूजर बन जाएगा। बोलो हाँ कि नहीं। अब ये हमारा प्रोडक्ट जो है वो रेगुलरली यूज करने लगेगा और इसकी लॉयल्टी हमारे लिए बढ़ जाएगी। कैसी हो जाएगी लॉयल्टी इसकी, बढ़ जाएगी। हो सकता है कि हमारा हार्डकोर लॉयल भी बन जाए, ठीक है। तो ये बात हो गई। फिर कुछ होते हैं एक्स यूजर्स। एक्स यूजर का मतलब है कि ये हमारे पहले यूजर थे लेकिन अब ये यूजर नहीं रहे। कहाँ से पता चला? अब इनकी हमें लॉयल्टी के बारे में भी यहीं से पता चलता है कि अब ये कैसे हो गए हमारे लिए, ये शिफ्ट कर गए हैं हमसे, ठीक है ना। क्या कर गए हैं हमसे, शिफ्ट कर गए हैं। और फिर जो शिफ्ट करने वाले होते हैं वो कौन से होते हैं, स्विचर होते हैं, ठीक है ना। यानी कि हमसे कहीं ना कहीं स्विच कर गए हैं और अब ये हमारे यूजर नहीं रहे हमारी ब्रांड के। तो हमें पता होना चाहिए भाई क्यों नहीं हुए। तो इसके अंदर अगेन अब आपका क्या लगाया जाएगा, सीआरएम लगाया जाएगा कि हम इन्हें वापस लेके आए, क्या ऐसी बात हो गई, या फिर हो सकता है डिस्काउंट दिया जाए, या फिर इन्हें लैप्स्ड कस्टमर की कैटेगरी में डाल के इनको और जो है कहीं ना कहीं हम और भी ज़्यादा बेनिफिट दें, ठीक है। तो ये सब करके हम इन्हें वापस अपना यूज़र बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट होता है वो होता है किसी भी कंपनी के लिए पोटेंशियल यूज़र। रेगुलर यूज़र तो यूज़ कर रहा है मार्केटिंग टीम के लिए, लेकिन जो पोटेंशियल यूज़र है मार्केटिंग टीम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। अच्छे से याद रखना, पोटेंशियल कस्टमर क्या है, जो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में फ्यूचर में इसको यूज़ करने वाला है। तो जो भी मार्केटर्स होते हैं ना, वो इसका नंबर या फिर जो भी इनका नाम वगैरह अपने पास में सेव रखते हैं डेटा, इसका जो भी डेटा होता है पोटेंशियल कस्टमर का, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं पोटेंशियल कस्टमर ही आपका क्या बनेगा, न्यू कस्टमर बनेगा, सॉरी न्यू कंज्यूमर बनेगा। क्लियर है? चलो खैर, ये हो गया आपका यूजर स्टेटस के बेस पे। अब जो हमारा तीसरे नंबर पे बात आएगी, ये हो गए आपके दो नंबर की बात। थर्ड नंबर देखो यूजर रेट, ठीक है। क्या आ गया आपका, यूजर रेट आ गया। अब ये यूजर रेट का मतलब क्या है, समझते हैं इसको।
अब इसका भी सेगमेंटेशन कर दिया, इसको हमने तीन टाइप में डिवाइड कर दिया, ठीक है। एक होता है हैवी यूजर, एक क्या हो गया हैवी यूजर हो गया, दूसरा आपका मीडियम यूजर हो गया, मीडियम यूजर हो गया, थर्ड नंबर पे आपका लाइट यूजर हो गया। क्या हो गया, लाइट यूजर। अब किसी भी कंपनी के पास या फिर किसी भी मार्केटिंग टीम जब देखती है ना, तो हमारे किसी भी कंपनी के लिए जो हैवी यूजर्स होते हैं ना, ये सबसे कम परसेंटेज में पाए जाते हैं। सबसे कम परसेंटेज में तो हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फायदा यही देंगे। क्यों, आप समझना ध्यान से। सपोज करो मैंने आपसे बात करी, अब देखो यार एक ट्रुथ है कि ये जो यूज़र रेट आपका हैवी यूज़र रेट वगैरह ऑब्जर्व किया जाता है, तो ये जो आपका बियर कंपनीज हो गई, ठीक है, या फिर आपका सिगरेट कंपनीज हो गई, ठीक है, तो इन सब में ज़्यादा देखने को मिलता है। हैवी यूज़र्स कौन होते हैं जो सबसे ज़्यादा, अब बियर की बात कर रहे हैं तो जो यूज़र ज़्यादा बियर पीता होगा, सपोज करो कोई एक कोई पर्सन है, वो एक दिन में ही दो से तीन बोतल जो है बियर की ख़त्म कर जाता है, और एक लाइट यूज़र है, इसको एक बियर की बॉटल ख़त्म करने में वन वीक लगता है। तो हमारी जो मार्केटिंग टीम है इसके लिए कौन सा यूज़र इंपॉर्टेंट होगा? यहाँ पे आप भले ही लाइट यूज़र आप तो यहाँ पे दस इकट्ठे कर लो, उसके लिए ये हैवी यूज़र एक ही काफ़ी है। बात की गहराई तक पहुँच पा रहे हो। तो जो हैवी यूज़र होता है वो मोस्टली कैसी कैटेगरीज में देखा जाता है, जो आपकी लास्ट वाली डिमांड मैंने बताई थी, डिमांड आपकी लास्ट वाली। अब मुझे जरा बताना, ये डिमांड से आपको कुछ याद आ रहा है जहाँ पे मैंने बताया था कस्टमर तो खर्चा करने को रेडी है, समझ रहे हो, कस्टमर के लिए है तो वो हार्मफुल, बट वहाँ पे कस्टमर खर्चा करने को रेडी है, और वहीं से आपका ये निकल के आता है यूज़र रेट, ठीक है। यूज़र रेट की जो कैटेगरी है वो बनाई मोस्टली ऐसी ही कैटेगरीज के लिए जाती है, जैसे बियर कंपनीज हो गई, सिगरेट कंपनीज हो गई, या फिर आपका टोबैको कंपनीज हो गई, ठीक है, ये इनके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आप ये मुझे डिमांड का नाम कमेंट करके बताना। अब देखो एक एस्पेक्ट तो आपने देखा कि चलो ये होता है कि हैवी यूज़र हमारी कंपनी के लिए या फिर जो हम मार्केटिंग कर रहे हैं उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हैवी यूज़र के यहाँ पे दो एस्पेक्ट होते हैं, बड़े ही ध्यान से समझना। ये एग्जांपल मैंने आपको बियर वाला उठाया, इससे आपको थोड़ी सी ना समझने में आसानी होगी। बिकॉज सपोज करो कोई बियर यार बहुत ज़्यादा खरीदता है, ठीक है, तो उसके लिए ना एक पॉइंट ऑफ टाइम पे ये मैटर नहीं करेगा कि मैं एक पर्टिकुलर ए कंपनी की ही बियर लूँ, उसके लिए तो हैवी उसे कंजम्पशन ज़्यादा करना है। हो सकता है कि वो ए कंपनी का मिल जाए तब भी उसे चलेगा, बी कंपनी का मिल जाए तब भी चलेगा, सी कंपनी का मिल जाए तब भी चलेगा। यानी कि जो हैवी यूजर्स होते हैं ना, इनका कोई ज़रूरी नहीं है कि ये लोग आपका लॉयल ही रहेंगे आपकी ब्रांड के साथ। इनकी दो कैटेगरीज होती हैं हैवी यूजर की, दो एस्पेक्ट होते हैं इनके, या तो ये बहुत ज़्यादा लॉयल रहेंगे या फिर ये बिल्कुल भी लॉयल नहीं रहेंगे, ठीक है। यानी कि या तो ये सारा का सारा जो बियर है, या अगर इनको आदत ही आपकी ब्रांड की बियर की लगी है तो ये आपकी ब्रांड की ही बियर लेते रहेंगे। बट एक प्रोबेबिलिटी ये भी है कि इनको उससे मतलब ही नहीं है, इनको तो बस बियर पीनी है, कोई भी कंपनी की बियर उठा के ही ले आएंगे, ठीक है। ये एस्पेक्ट समझ में आता है क्या? तो याद रखना आपका जो हैवी यूजर होते हैं इनके लिए दोनों ही जो स्टेटमेंट है ये गलत है, ये पूरे लॉयल भी नहीं होते हैं सारे। अब जैसे कि मैं आपसे वेन डायग्राम बना के बताता हूँ, ठीक है। मैंने बोला ये जो ग्रुप है ये ऐसे लोगों का ग्रुप है जो कि पूरा लॉयल रहता है किसी भी कंपनी के साथ, ये ऐसे लोगों का ग्रुप है जो लॉयल नहीं रहता किसी भी कंपनी के साथ, ठीक है, नॉट लॉयल। तो ये जो हैवी यूजर होंगे ना वो कुछ तो होंगे लॉयल, कुछ होंगे नॉन नॉन लॉयल, ठीक है। तो ये दोनों में ही आते हैं। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो दो, अगर आपसे कोई बोले कि जो हैवी यूजर होते हैं वो किसी भी कंपनी के लिए लॉयल हैं, गलत है। हैवी यूजर होते हैं वो किसी भी कंपनी के लिए लॉयल नहीं है, ये भी गलत है। अगर इफ का यहाँ पे बोला जाए कि ये पॉसिबिलिटी है एक, ठीक है ना, ये क्या है, एक पॉसिबिलिटी है कि हैवी यूजर क्या होगा, लॉयल होगा, तब आपका ये स्टेटमेंट करेक्ट होगा, ठीक है ना। इस तरीके से ना लैंग्वेज में बहुत घुमाया जाता है। बात की गहराई तक पहुंच गए क्या? क्लियर है? चलो, मीडियम और जो मीडियम यूजर होते हैं इनका तो कोई मतलब ही नहीं है। ये आपका क्या करेंगे कि जो भी आपका प्रोडक्ट है वो ऑन एन एवरेज यूज करते रहेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे यूजर रेट देखा क्यों जाता है, ठीक है, यूजर रेट के बेस पे क्यों हमने यहाँ पे इनको डिवाइड कर दिया, सो that हमें पता चले हमारे हैवी यूजर कौन से हैं। हैवी यूजर के हमें पता है दोनों एस्पेक्ट हो सकते हैं, तो उसको हम ऑब्जर्व करेंगे, उसका हम आरएफएम वगैरह देखेंगे कि इसका आरएफएम कैसा क्या है, उस हिसाब से हम उसका यहाँ पे सीएलवी पता कर पाएंगे, ठीक है। ये बात देखो अब सीआरएम में पहुंच जा रही है ये सारी की सारी बातें, फिर हम उसका सीएलवी पता करेंगे, उस हिसाब से उसे ऑफर देंगे। जो मीडियम, वो जो मीडियम वाले लोग होते हैं वो तो चल ही रहे हैं, हम इन्हें टाइम टाइम पे क्या करते रहेंगे, ऑफर देते रहें, जिससे कि ये क्या ना हो भाई, लैब्स वगैरह ना हो। और जो लाइट यूजर होते हैं, लाइट यूजर को यहाँ पे कहीं ना कहीं कोशिश होती है कि इनका जो, जो कंजम्पशन है उसे बढ़ाया जाए। कंजम्पशन कैसे बढ़ाती हैं कंपनीज, उसको अलग अलग ऑफर देके ये बोलेगी भाई अगर आप एक यूज़ करता है, सपोज करो ये वन वीक में एक यूज़ करता है, लेकिन कंपनी ने ऑफर ऐसा दे दिया कि अगर आप एक साथ दो बॉटल खरीदोगे हम आपको एक बॉटल फ्री देंगे, ठीक है। तो अब ये क्या करेगा, दो बॉटल ले लेगा। अब दो बॉटल लेके आ गया तो कहीं ना कहीं जो इसकी टाइम पीरियड है वो कम होगा धीमे धीमे, ठीक है। इस तरीके से इनको परसुएड किया जाता है। बात की गहराई तक पहुंच गए क्या? अब हैवी यूजर का एक और एस्पेक्ट होता है। हैवी यूजर का तीसरा एस्पेक्ट क्या है कि अब यहाँ पे अगर कोई मीडियम यूजर है तो उसका हम यूज, जो यूजेज हैं उसके हम बढ़ा सकते हैं। लाइट यूजर है उसका यूजेज हम बढ़ा सकते हैं कि कहीं ना कहीं हो सकता है कि इसकी जो प्रोबेबिलिटी है खरीदने की वो ज़्यादा होगी। लेकिन जो हैवी यूजर है ऑलरेडी उसके पास ना स्पेस कम होता है, यानी कि जो उसका यूजेस बढ़ने का स्पेस है, समझना ये एक क्वेश्चन आ चुका है। अगर आपसे कभी भी बोले कि जो आपका परचेज एक्सपेंडिचर है, ध्यान देना क्या बोल रहा हूं, एक वर्ड होता है परचेज एक्सपेंडिचर, एक्सपेंड, एक्सपेंडिचर, ये बेसिकली, ठीक है, ये एक्सपेंडिचर पीई वाला नहीं है, एक्सपेंडिचर होता है वो खर्चा होता है। ये एक्सपेंड, यहाँ पे आप एक्सपेंडिचर ही हटा दो, जो परसेंटेज पर, जो आपका परचेज एक्सपेंड है, यानी कि जो आप परचेज कर रहे हो, इस एक्सपेंड का मतलब होता है बढ़ना, ठीक है ना, इसका क्या मतलब होता है बढ़ना। तो जो परचेज एक्सपेंड है ना वो सबसे ज्यादा कहाँ पे देखने को मिलेगा, वो आपको लाइट यूजर में देखने को मिलेगा, वो आपको हैवी यूजर में नहीं मिलेगा, क्योंकि वो तो ऑलरेडी बहुत सारा परचेज कर रहा है, वो तो ऑलरेडी हैवी यूज कर रहा है, ठीक है।
इसका ना आपको अगर थोड़ा सा और इजीली समझना है तो आप ऐसे समझो, ये कोई यहाँ पे आपका बॉक्स है, इस बॉक्स के अंदर मैंने इसी बॉक्स के, ये आपका स्क्वायर बॉक्स है, इसके अंदर मैंने इसी बॉक्स की, इस बॉक्स का मतलब पूरा फिट हो गया, ऐसा मैंने इसके अंदर एक स्फेयर डाल दिया। क्या ये स्फेयर में हवा भरूं तो ये फूल पाएगा? नहीं फूल पाएगा। इसकी जगह अगर मैं ये बॉक्स था, इसमें छोटा सा इतना सा मैंने एक गुब्बारा डाल दिया और इस गुब्बारे को मैं फुलाना चाहूँ तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगा ना, इसके अंदर चांसेस है कि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंड होगा। तो यही है, लाइट यूजर क्या है, वो इतना खर्चा कर रहा है तो इसका खर्चा धीमे धीमे हम बढ़ा सकते हैं, लेकिन हैवी यूजर का जो खर्चा है वो ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, इसका खर्चा और नहीं बढ़ाया जा सकता। ठीक है, बहुत इजीली समझा दिया। I hope इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन अब बनेगा वो आप कर पाओगे, ठीक है ना। ये होता है user rate. Now fourth number पे आते हैं यहाँ पे एटीट्यूड ऑफ कस्टमर, ठीक है ना। यानी कि अभी मैंने आपको बताया था, डेफिनेशन में भी लिखाया था बिहेवियरल सेगमेंटेशन की जो एटीट्यूड है, ठीक है ना, एटीट्यूड ऑफ कंज्यूमर, कंज्यूमर बोल दो या फिर यहाँ पे कस्टमर भी होगा, towards the towards the product. इसके बेस पर भी इसके पांच बेसिक टाइप में जो है इसको डिवाइड किया गया टुवर्ड्स द प्रोडक्ट. अब ये जितने भी टाइप बता रहा हूँ ना, इसमें आपको क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि जैसे अगर मैंने क्वेश्चन में पूछ लिया कि हैवी यूजर हम कहाँ किस टाइप के सेगमेंटेशन में ऑब्जर्व करते हैं, तब भी आपको आंसर देना होगा भाई आपका बिहेवियरल सेगमेंटेशन में इसको ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। तो एटीट्यूड ऑफ कंज्यूमर की बात करते हैं, इसके टोटल पांच टाइप में इसको हमने डिवाइड किया है, ठीक है। क्या हो जाता है पांच टाइप, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा एंड पांचवा। समझते हैं इसको। पहला वाला होता है आपका इंथुजियास्टिक, ठीक है ना, उनका बिहेवियर या फिर उनका जो एटीट्यूड है हमारे कस्टमर का वो कैसा होगा, इंथुजियास्टिक होगा। सेकंड नंबर पे आपका आ जाता है भाई पॉजिटिव, ठीक है ना, उनका कैसा एटीट्यूड है, पॉजिटिव है। थर्ड नंबर पे आता है इनडिफरेंट, ठीक है ना, कैसा आता है, इनडिफरेंट आता है। फोर्थ नंबर पे आपका आ जाता है नेगेटिव। देन आपका फिफ्थ नंबर पे क्या आता है, होस्टाइल, ठीक है ना, क्या आता है आपका होस्टाइल। तो याद रखना ये जो होस्टाइल है ये भी एक कस्ट एक प्रोडक्ट के प्रति जो आपके कस्टमर का रवैया है, एक कस्टमर का जो एटीट्यूड है वो हमें पता चलता है, ठीक है ना। होस्टाइल भी ये होता है, ये कई बार क्वेश्चन ऐसा आ चुका है, which of the following is not an attitude of a customer. ये याद रखना, ये क्वेश्चन आपको ऐसे नहीं पूछेगा कि अलग से वो आपको बिल्कुल अंदर अंदर जाके बताए कि कोर मार्केटिंग कंसेप्ट में जो आपका बिहेवियर सेगमेंटेशन में जो एटीट्यूड होता है उसके अंदर ऐसा होगा। ये क्वेश्चन सीधा भी आ सकता है कि कस्टमर का attitude which of the following is not a customer attitude, ठीक है ना, इन ए मार्केट। तो याद रखना ये पांच टाइप के एटीट्यूड हमें ऑब्जर्व करने को मिलते हैं, इसलिए इतना बता रहा हूँ, ठीक है। चलो एंथुसियास्टिक कौन से होते हैं, सपोज अब ध्यान से सुनते जाना, आपको यहीं से पूरी क्लैरिटी आएगी, क्योंकि क्वेश्चन आपने देखा होगा मैंने जो आपको कल क्वेश्चंस दिए थे तो उसमें न्यूज़पेपर वाला दिया, कॉस्मेटिक वाला दिया, तो यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं जो आपने पढ़ा हुआ है वो आपकी सोच काम देगी, ठीक है ना। और जो सोशल क्लास और डेमोग्राफिक में आपको डाउट आ रहा है ना कॉस्मेटिक वाला, वो मैं आपको बताता हूँ अभी, ठीक है।
देखो इंथुजियास्टिक का मतलब क्या होता है, सपोज करो मैंने अपना एक प्रोडक्ट है, मेरी कंपनी उसने कोई प्रोडक्ट बनाया और वो लॉन्च कर दिया। अब वो लॉन्च कर दिया, कुछ तो कस्टमर ऐसे होंगे जिनको उसकी ज़रूरत होगी, ठीक है, उनको उस चीज़ की ज़रूरत महसूस हो रही थी और वो जैसे ही प्रोडक्ट आया उन्होंने तुरंत की तुरंत ले लिया, तो वो उसके लिए क्या थे, इंथुजियास्टिक थे। लेकिन हुआ क्या कि वो प्रोडक्ट आया, कुछ कस्टमर्स को वहाँ पे मतलब उन्होंने देखा, कस्टमर को पस-, कस्टमर ने देखा प्रोडक्ट को, उनको पसंद आया और उन्होंने ले लिया। इंथुजियास्टिक होते हैं जिनको उसकी ज़रूरत थी और वो प्रोडक्ट मिल गया, तो वो बहुत ही इंथुजियाज्म से मोटिवेटेड हो जाते हैं, ठीक है ना, कि अरे भाई हमें तो ये प्रोडक्ट चाहिए था, फटाफट ले डालो इसे, ठीक है। और कुछ लोग होते हैं वो गए अपना मार्केट प्लेस पर, उन्होंने देखा ये प्रोडक्ट आया हुआ है, चलो ठीक है बढ़िया है, इसको ले लेते हैं, ठीक है। ये होता है आपका पॉजिटिव रिस्पॉन्स आना। देन इनडिफरेंट लोग वो होते हैं कि उन्होंने प्रोडक्ट आया, कोई उससे फ़र्क ही नहीं पड़ा कि भाई प्रोडक्ट आया नहीं आया, हमें तो कोई फ़र्क ही नहीं था, बिकॉज हमें या तो उस चीज़ की नीड नहीं है, या फिर जो हमारी नीड है, नीड है भी तो हमें उस चीज़ की वांट ही नहीं हो रही है। फिर अब हम क्या करेंगे, जो हमारे मार्केटर्स होंगे वो इस इनडिफरेंट वाले को यहाँ पे क्या करेंगे, पॉजिटिव में लाने की कोशिश करेंगे, उसको अपना हम प्रोडक्ट दिखाएंगे, भाई ऐसी ऐसी चीज़ें उसके अंदर वांट पैदा करो, ठीक है। फिर होते हैं कुछ नेगेटिव वाले, कुछ कस्टमर होंगे जिनको प्रोडक्ट बिल्कुल पसंद ही नहीं आएगा, उनको मतलब, मतलब वो अपनी पूरी नेगेटिव यहाँ पे नेगेटिविटी दिखाएंगे और प्रोडक्ट के प्रति उनका जो एटीट्यूड होगा वो बड़ा ही नेगेटिव टाइप का होगा कि इसकी तो हमें ज़रूरत ही नहीं थी, बिल्कुल नहीं लेना है, ये हटाओ, में उसकी ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है ना। तो जो नेगेटिव कस्टमर होते हैं उनको हम कहीं ना कहीं उनको आ, एक तरीके से अपने कस्टमर, अपना जो प्रोडक्ट है उसकी स्पेशलिटी दिखाने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे कि एक बार हमारा ये प्रोडक्ट को यूज़ कर लें, ठीक है। और जो होस्टाइल होते हैं ना, हमें इनसे बच के रहना होता है। जो होस्टाइल टाइप के कस्टमर होते हैं इनसे कंपनी को कोई लेना देना नहीं है, बिकॉज होस्टाइल का मतलब क्या होता है, ये शत्रुतापूर्ण रवैया, ठीक है। जो होस्टाइल परसेंटेज होती है किसी भी प्रोडक्ट के लिए वो तो खैर नहीं ही होती है, ना के बराबर होती है, बट स्टिल अगर कोई आपका होस्टाइल कस्टमर है, किसी में होस्टाइल एटीट्यूड देखा जा रहा है, तो आपको उससे अपना जो आपका रिलेशन है कंपनी का, आपके टच पॉइंट्स हैं, उनको ख़त्म कर देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो फिर आपके लिए दिक्कत देने वाली चीज़ बन जाती है। तो आई होप आपको पूरा क्लियर हो गया होगा, इसमें ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, जितनी बातें बताई हैं उतनी याद रखना अच्छे से, और इतना ही पूछा जाता है, ठीक है। और याद रखना पांच टाइप के एटीट्यूड हमें देखने को मिलते हैं, enthusiastic, positive, indifferent, negative and hostile. Clear है? आगे बढ़ जाएं क्या? चलो, ये हो गया आपका फोर्थ वाला बेस, किसके अंदर, बिहेवियरल सेगमेंटेशन के अंदर। नाउ अब हम जब पांचवें फैक्टर की बात करते हैं, डिसीजन रोल्स, ठीक है ना। देखो अब ये बड़ा ही सही एग्जाम्पल इसका मैं आपको बताता हूँ, डिसीजन रोल्स, डिसीजन रोल्स समझना इसको यहाँ पे। अब ये क्या है, एक फैक्टर है बिहेवियरल सेगमेंटेशन के अंदर, और अब ये जो डिसीजन रोल्स होते हैं ना, ये अलग-अलग टाइप के आपके हो सकते हैं। तो अगेन इसको यहाँ पर कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया, इसको पांच पार्ट्स में डिवाइड किया गया, ठीक है। कितना, one two three four five. अब समझना इसको बहुत ही ध्यान से, इसमें क्या-क्या बोला गया कि एक तो क्या होता है आपका कोई इनिशिएटर हो सकता है, ठीक है। क्या हो सकता है आपका भाई, इनिशिएटर। तो ये हो, अरे यार वेट अ सेकंड, देखो भाई इनिशिएटर हो गया आपका, इनिशिएटर, देन आपका सेकंड प्लेस पे आता है इन्फ्लुएंसर, ठीक है ना, क्या आ जाता है आपका, इन्फ्लुएंसर आ जाता है। थर्ड प्लेस पे आपका आता है डिसाइडर, ठीक है ना, थर्ड प्लेस पे क्या आता है, डिसाइडर आता है। फोर्थ प्लेस पे आता है आपका बायर, देन आपका फिफ्थ प्लेस पे कौन आता है, फिफ्थ प्लेस पे आपका आ जाएगा यूजर, ठीक है ना। ये आपके पांच टाइप के क्या होते हैं, डिसीजन रोल्स होते हैं। डिसीजन रोल का मतलब क्या है कि आप जब भी कोई प्रोडक्ट खरीदते हो तो उसमें डिसीजन की, जब भी डिसीजन लेने की जो प्रोसेस होती है ना, यानी कि स्टार्टिंग से लेकर के उस प्रोडक्ट को लेकर के यूज करने तक जितने रोल यहाँ पे आपके किए जा रहे हैं वो क्या-क्या हैं, ठीक है ना, किस किस कैटेगरी में आते हैं। अब ध्यान से समझना, ये आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो जो अभी मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ बिल्कुल कान खोल के सुनना है, ठीक है। सपोज करो आपकी बढ़िया सी जॉब लग गई, ठीक है, और आपकी मम्मी ने कहा कि मुझे जो है आ, मैं दिन भर बोर हो जाती हूँ घर पे, बेटा एक काम करो, तुम तो जॉब पे जाते हो और हम, मैं और आपके पापा जो हैं वो बोर हो जाते हैं, ठीक है, कंडीशन ऐसी चल रही है। तो आपने कहा ठीक है मम्मी एक काम करता हूँ, मैं होम थिएटर लगा देता हूँ, ठीक है ना, क्या लगा देता हूँ, होम थिएटर लगा देता हूँ। तो यहाँ पर अब आप सबसे पहले क्या करोगे, होम थिएटर, इसके बारे में आप सोचना स्टार्ट करोगे, कहीं ना कहीं अपने फ्रेंड से पूछोगे, ठीक है। अब इनिशिएट यहाँ पे क्या हुआ, जैसे ही होम थिएटर की बात स्टार्ट हुई है, यानी कि आपकी मम्मी ने आपसे बोला कि मुझे होम थिएटर चाहिए, या फिर ऐसा बोला कि बड़ा सा टीवी चाहिए, या फिर उनको ऐसी डिमांड आई, ठीक है। तो जहाँ से डिमांड आती है, जहाँ से आपका वांट स्टार्ट होती है, जहाँ से वांट, जहाँ से आपका इनिशिएट हो रहा है ये, यानी कि आपकी मम्मी ने कहा, तो ये जो इनिशिएटर वाला रोल है ये यहाँ से स्टार्टिंग होती है किसी भी चीज़ की। ये होम थिएटर चाहिए तो वो कहाँ से इनिशिएट हुआ आपका, मम्मी से हुआ, मम्मी हो गई आपकी इनिशिएटर, ठीक है। अब क्या होगा इन्फ्लुएंसर में, देखो अब आपने कहा ठीक है होम थिएटर तो लेना है, अब पहले आप इसके बारे में कहीं ना कहीं क्या करोगे, जानकारी इकट्ठी करोगे, कहाँ का होम थिएटर अच्छा है, क्या चीज़ें हैं। सपोज करो आपने एड्स वगैरह देखे, ये सब करते हुए आपने अब अपने फ्रेंड के पास गए, ठीक है, उसने होम थिएटर लिया हुआ था, आपने अपने फ्रेंड से पूछा कि मुझे ये बताओ कि आ, कौन सा होम थिएटर लेना बेटर रहेगा, ठीक है। तो वो यहाँ पे क्या बोलेगा कि एक काम करो, मैंने आ, सोनी का होम थिएटर लिया हुआ है और वो काफ़ी बढ़िया है और उसने काफ़ी कुछ बताया उसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे किसने इन्फ्लुएंस कर दिया, मेरे फ्रेंड ने। तो यहाँ पर ये जो मेरा फ्रेंड है ना, ये क्या बन गया, इन्फ्लुएंसर बन गया, क्योंकि मैं जो भी प्रोडक्ट लेने जा रहा हूँ उसके बारे में इन्फ्लुएंस मुझे किसने कर दिया, मेरे फ्रेंड ने मुझे इन्फ्लुएंस कर दिया। मेरी मदर जो है यहाँ पे इनिशिएटर हो गई। अब क्या होगा, यहाँ पे जो होम थिएटर लेना है ये लेना डिसाइड अब हुआ, यहाँ पे क्या आप डिसाइड करना है। तो आप कहीं ना कहीं अपने फादर के पास जाओगे, ठीक है, फादर की परमिशन के बिना डिसीजन नहीं लिए जाते, आप चाहे बड़े भी हो जाओगे और भी बड़े बड़े डिसीजन लेने हैं तब भी वहाँ पे डिसाइडर फादर ही रहेंगे, ठीक है, इंडियन कल्चर है। तो यहाँ पे क्या हुआ, डिसाइडर के लिए सपोज करो आपने अपने पापा के साथ मिलके, मम्मी के साथ मिलके डिसाइड किया कि ठीक है ये वाला होम थिएटर लेंगे। तो यहाँ पर जो मेन डिसाइडर जो, जो यहाँ पे लास्ट में परमिशन देगा कि हाँ भाई ठीक है चलो ले लो, डिसाइड कर लिया, यानी कि कहीं ना कहीं इसमें आपके फादर इंक्लूडेड हैं, मम्मी भी इंक्लूडेड हैं और आप भी हो, क्योंकि तीनों ने मिलके यहाँ पे क्या किया, डिसीजन कर लिया, ठीक है। तो यू अब क्या हुआ यहाँ पे बायर, अब खरीदने कौन जा रहा है, आप खरीदने जा रहे हो ना, तो बायर कौन बने हो, आप बने हो, यानी कि यू यहाँ पे क्या बना, बायर बना। अब ये होम थिएटर लेके आप घर पे आ गए, यूजर कौन है, इसको कौन यूज करने वाला है अभी, ठीक है, मम्मी यूज करने वाली है, पापा यूज करने वाले हैं, तो मदर एंड फादर क्या हो जाएंगे, यूज करने वाले हो जाएंगे। तो ये जो पूरी डिसीजन प्रोसेस हुई, तो यहाँ पे आप देख रहे हो अलग अलग रोल आ रहे हैं, एक पर्सन के दो रोल भी हो सकते हैं, तीन रोल भी हो सकते हैं, कोई भी रोल हो सकता है। हो सकता है कि आपका फ्रेंड यहाँ पे इन्फ्लुएंस ना करके आपको यहाँ पे आ, किसी आप किसी एड से आप इन्फ्लुएंस हो जाते, ठीक है, किसी एडवर्टीजमेंट से हो जाते, उसके ब्रांड एम्बेसडर से इन्फ्लुएंस हो जाते, ठीक है, किसी एक पर्टिकुलर वीडियो से इन्फ्लुएंस हो जाते। तो इन्फ्लुएंसर कोई भी हो सकता है। क्लियर है मेरी बात, आपके दिमाग में बैठ रही है कि नहीं बैठ रही है? इन्फ्लुएंसर वो होता है जो आपको किसी भी डिसीजन लेने के लिए कहीं ना कहीं क्या कर दे, मजबूर कर दे कि अब इस पर्सन को डिसीजन लेना है बाई करने के लिए। ठीक है, क्लैरिटी आई क्या? दूसरा एग्जांपल देता हूं मैं आपको। सपोज करो आपका कोई छोटा भाई है, उसने बोला कि मुझे एक क्या चाहिए, ट्रेडमिल चाहिए, ठीक है, मुझे क्या चाहिए है, एक ट्रेडमिल चाहिए जिससे कि मैं थोड़ा फिट रह पाऊँ। तो आपने कहा ठीक है, तो अब इनिशिएटर यहाँ पे क्या हो गया, छोटा भाई हो गया। फिर आप क्या करोगे, वही आपका सीन चलेगा ट्रेडमिल के लिए, आप फ्रेंड से पूछोगे या जो जहां से भी आप इन्फ्लुएंस हो गए वो क्या हो जाएगा, आपका इन्फ्लुएंसर हो जाएगा। फिर उसे डिसाइड कौन करेगा, आप डिसाइड करोगे, ठीक है, जो भी डिसाइड करेगा, ठीक है। अब आप जिससे भी मिलकर डिसाइड करने वाले हो वो डिसाइडर हो जाएंगे। Then आप उसको बाई करोगे, आप बायर हो गए। अब यूजर कौन कौन होगा, अब आपका भाई भी यूज करेगा, अगर आपके फादर यूज करते हैं, मदर यूज करते हैं, या फिर पूरी फैमिली ही यूज करती है, ठीक है ना, आप भी यूज करते हो, पूरी फैमिली यूज करेगी तो पूरी की पूरी फैमिली क्या हो जाएगी, यूजर हो जाएगी, ठीक है। तो डिसीजन रोल क्या होते हैं, चेंज होते रहते हैं। अब बात आपको पूरी समझ में आ गई होगी, है ना। तो इस तरीके से चीजों को समझना होता है। और ये क्वेश्चन आपको ऐसे रटा रटा के थोड़ी देगा, क्वेश्चन आपको ऐसे कुछ ना कुछ लैंग्वेज बना के देगा। इसके भी मैं आपको क्वेश्चंस कराता हूँ, ठीक है। आज इवनिंग में आपको या तो जनरल साइंस के कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा या फिर आपको कुछ क्वेश्चंस कराता हूँ, देखता हूँ आज नहीं तो कल मैं आपको क्वेश्चंस इसके मिलेंगे, ठीक है। चलो सिक्स्थ नंबर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसमें आपका आ जाता है बायर रेडीनेस स्टेज, ठीक है, जिसकी हम ऊपर बात कर रहे थे, बायर रेडीनेस स्टेज। अब देखो ये जो बायर रेडीनेस स्टेज है ना, इसमें क्या करते हैं कि कई बार क्या होता है कि बहुत सारे यहाँ पे आ, कई सारे लोग होते हैं या फिर हमारा जो मार्केट होता है, टारगेट मार्केट में भी, उसमें कई सारे लोगों को हमारे प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस ही नहीं होती है, ठीक है। क्या होता है कि अवेयरनेस नहीं होती है, कुछ लोग अवेयर होते हैं, कुछ लोग अवेयर, कुछ लोग अनअवेयर होते हैं, ठीक है। अवेयरनेस के लेवल पे इनके पास अवेयरनेस है प्रोडक्ट की, हमारे इनके पास अवेयरनेस नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम रेडीनेस देखेंगे तो जो अनअवेयर ही हमारे प्रोडक्ट से वो तो आगे ही नहीं बढ़ेंगे, तो इनका मामला यहीं पे खत्म हो गया। Then ये जो अवेयर वाले लोग होते हैं ना, यानी कि जो अवेयर होते हैं हमारे प्रोडक्ट से अवेयर, ठीक है ना, ये लोग क्या करेंगे, अब इनके अंदर आपका प्रोडक्ट लेने की डिज़ायर आएगी, ठीक है, डिज़ायर आएगी, या फिर उन्हें आपके प्रोडक्ट लेने की वांट है कि नहीं है। अब पता तो चल गया, सपोज करो मुझे यहाँ पे कार लेनी है, अब मेरे अंदर वांट जो है कार लेने की, मुझे स्पोर्ट्स कार लेनी है, ठीक है, क्या लेनी है मुझे, स्पोर्ट्स कार, यानी कि मेरे अंदर जो नीड है वो स्पोर्ट्स कार की है। अब मेरे सामने अलग अलग स्पोर्ट्स कार है, अब जो भी मेरी वांट को पैदा कर पाएगा वही उसके साथ मैं जाऊंगा, है ना। यानी कि एक डिज़ायर होनी चाहिए। फिर ऐसा ना हो कि मेरी वांट तो हो गई लेकिन मेरी इंटेंशन भी तो हो, मेरे अंदर एबिलिटी टू पे भी तो होनी चाहिए, यानी कि जो डिमांड है और जो इंटेंशन है। फिर यहाँ पे क्या होगा डिज़ायर में, कुछ लोगों के पास इंटेंशन है, कुछ के पास नहीं है। जिनकी इंटेंशन ही नहीं है वो लोग यहाँ पे कट गए। होता है ना, आप लोग भी मॉल जाके आते हो, लेके कुछ नहीं आते हो, ऐसे हवा खा के आ जाते हो, ठीक है। तो ये भी क्या है आपकी आ, क्या है यहाँ पे, ये इंटेंशन नहीं है आपकी कुछ लेने की, क्लियर है। फिर आपका यहाँ पे क्या आता है, जिनकी इंटेंशन है, जिनकी डिमांड है, वो यहाँ पे क्या प्रोडक्ट लेना सुटेबल करेंगे। तो ये क्या होती है ना, अलग अलग स्टेज पे आपका बायर रेडीनेस होती है, यानी कि जो बायर है वो कौन सी स्टेज तक पहुंच पा रहा है, कौन सी स्टेज तक, कौन सी स्टेज तक नहीं पहुंच पा रहा है, ये सभी आपका इसमें देखा जाता है। ज़्यादा कुछ इसे आपको डिटेल में नहीं देखना, बस जितना बताया बेसिक वही होता है, क्लियर है। चलो देन आपका हम आते हैं सेवन्थ नंबर पे, ठीक है। सेवन्थ नंबर का देखो यहाँ पे, ये जो है आपका बेसिकली जो हमने बायर रेडीनेस स्टेज देखी ना, इसी का एक्सटेंडेड फॉर्म होता है, इसे हम बोलते हैं मल्टीपल बेसिस, ठीक है ना। क्या बोलते हैं इसको, मल्टीपल बेसिस, यानी कि किसी एक बेस पे नहीं, एक फैक्टर पे नहीं, हम कई सारे फैक्टर्स को यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। और इसके लिए ही आपका ये वाला ग्राफ यहाँ पे बनाया गया है बिहेवियरल सेगमेंटेशन का। देखो अब ये जो बायर रेडीनेस स्टेज है या फिर जितनी भी चीज़ें होती है ना, वो इसमें कवर्ड है। सबसे पहले क्या होता है कि आपका एक टारगेट मार्केट है। टारगेट मार्केट क्या होता है, आपने जो भी सामान बनाया है या फिर आप जो भी बेचने वाले हो, आप जो भी प्रोडक्ट की ऑफरिंग कर रहे हो, वो उसके बारे में जो हमारे कस्टमर्स हैं उनको पता है, वो उसके बारे में अवेयर हैं या फिर अनअवेयर हैं, ठीक है ना। यानी कि अवेयरनेस है, जानकारी है उनकी उस प्रोडक्ट के बारे में या फिर जानकारी नहीं है, क्लियर है। अब अगर वो अनअवेयर होंगे तो यहाँ पे आपका सारी चीज़ें खत्म। अवेयरनेस होगी तो अब ये आता है कि उन्होंने उस प्रोडक्ट को ट्राई किया है या नहीं किया है, है ना। कोई भी आप प्रोडक्ट लेते हो तो उसको कहीं ना कहीं ट्राई तो करके देखोगे ना, ट्राई किया है या नहीं किया। यानी ट्राई करने का मतलब है आपने एक बार उसे लिया या नहीं लिया, ठीक है। जो आपका फर्स्ट टाइम यूजर होता है ना, उसे बोलते हैं ट्राइड। तो आपको अवेयरनेस है प्रोडक्ट की, आपका जो टारगेट मार्केट है, टारगेट मार्केट ये किसके टर्म्स में बता रहे हैं हम, मार्केटर के टर्म्स में, यानी कि जो भी आपका एक ग्रुप ऑफ कंज्यूमर्स है, ग्रुप ऑफ बायर्स है, उसने इसको ट्राई कर लिया। अब जो नॉट ट्राइड वाले हैं वो नेगेटिव ओपिनियन वाले हैं, न्यूट्रल, न्यूट्रल ही होता है आपका ये इनडिफरेंट, मैंने आपको बताया था ना अभी, क्या बताया था, इनडिफरेंट। तो इनडिफरेंट वाले को ही न्यूट्रल बोलते हैं। और तीसरा आपका होता है फेवरेबल। मैंने आपसे क्या बोला था, जो होस्टाइल वाले होते हैं उनसे तो हमें कोई मतलब ही नहीं है। अब समझ में आ रही है, सारी चीजें रिलेट हो जाती हैं। ये जो टेबल है आपकी पूरा बिहेवियरल सेगमेंटेशन का ये ब्रेकडाउन है। देखो यहाँ पे क्या है आपका, जितना बिहेवियरल सेगमेंटेशन हमने देखा पूरा इस हिसाब से क्या है आपका पूरा इस तरीके से एक दूसरे से एसोसिएटेड है। ये तो हमने देख लिया कि बिहेवियर सेगमेंटेशन में आपका अलग अलग फैक्टर्स काम करते हैं। जब हम उन फैक्टर को एक साथ मिला के देखते हैं ना, तो ये टेबल बन के आती है, चार्ट बन के आता है। होस्टाइल उससे कोई लेना देना नहीं। अब जिसने नहीं लिया है वो या तो न्यूट्रल रहा होगा हमारे प्रोडक्ट के लिए, या फिर वो नेगेटिव रहा होगा, या फिर वो हमारे लिए हो सकता है फेवरेबल ओपिनियन हो लेकिन उसने लिया नहीं आगे चल के, या फिर हो सकता है कि हम अगर उसे ऑफर देंगे, डिस्काउंट देंगे तो वो हमारा प्रोडक्ट ले लेगा, ठीक है।
न्यूट्रल वाले में हमें अपनी वांट जगानी है और जो नेगेटिव ओपिनियन है उसकी ओपिनियन को हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसको एक्चुअली में चाहिए क्या है, ठीक है, क्या प्रॉब्लम है इसको, ठीक है, ये हम यहाँ पे समझते हैं। अब इसके आगे क्या होगा आपका, वो वाला प्रोग्राम चलेगा कि समझना है हमें यहाँ पे इन लोगों को डिस्काउंट वगैरह देना है, वो सब आपका फिर सीआरएम में चला जाता है। अब जो ट्राई कर चुके हैं, जिन्होंने एक बार ले लिया उस प्रोडक्ट को, फिर उन्होंने अगली बार उसको रिजेक्ट कर दिया क्या, या फिर उन्होंने उसको रिपीट नहीं किया, या फिर रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। अब जो रिपीट कर रहे हैं उसका आगे बढ़ेगा, अब जिसने रिपीट नहीं किया वो तो वहीं पे खत्म हो गया, और जिसने हमारे प्रोडक्ट को एक बार ट्राई करने के बाद ही रिजेक्ट कर दिया वो भी वहां पे खत्म हो गया। अब जिसने रिपीट किया है वो लॉयल है हमारी ब्रांड के लिए, वो स्विचर है, या फिर वो हमारी ब्रांड, ये देखो लॉयल टू अदर ब्रांड है या फिर हमारी ब्रांड के लिए लॉयल है। मैंने आपको बताया था ना लॉयल में एक क्या होता है आपका हार्डकोर लॉयल होता है, ठीक है। हार्डकोर लॉयल क्या रहेगा, आपकी ब्रांड के साथ हमेशा लॉयल रहेगा। एक होता है कि आपका स्प्लिट लॉयल होता है, ठीक है, कौन सा होता है, स्प्लिट वाला, यानी कि वो दूसरी ब्रांड के साथ लॉयल है क्या, अगर वो रिपीट कर रहा है तो हम उसे देखेंगे उसकी आरएफएम वगैरह देख के जो भी है। स्विचर है क्या, वो कहीं हमारी ब्रांड से स्विच तो नहीं करने जा रहा है, ठीक है, ये सब बातें। अब जो हमारी ब्रांड के लिए लॉयल होगा उसके अंदर हमें क्या देखना है कि वो हमारे लिए लाइट यूजर है, रेगुलर यूजर है या फिर हैवी यूजर है। अब समझ पा रहे हो ये सेगमेंटेशन में सारी चीजें इंक्लूडेड है कि नहीं है, बोलो हाँ फटाफट से। क्या देखा हमने टारगेट मार्केट में अवेयरनेस और अनअवेयरनेस देखी, ये किसके बेसिस पे होती है आपकी, जो आपकी रेडीनेस है, ठीक है ना, रेडीनेस के बेसिस पे हो गया। देन आपका ट्राइड और नॉट ट्राइड हो गया, यहाँ पे जो भी रिजेक्टर है या फिर आपका न्यूट्रल है, नेगेटिव ओपिनियन है, ये हुआ उसका एटीट्यूड, ठीक है ना, ये क्या हो गया आपका एटीट्यूड हो गया। और यहाँ पे ये जो ट्राइड और नॉट ट्राइड वाला था ये आपका यूजर स्टेटस हो गया, ठीक है, यूजर स्टेटस पता चला उसने ट्राई किया हुआ है या नहीं किया हुआ है, फर्स्ट टाइमर है, कैसा है, क्लियर है। ये यहाँ से हमें क्या पता चलता है, स्टेटस। देन आपका ये क्या हो गया यहाँ पे, ये आपने देख लिया। फिर आपका लॉयल्टी वाला यहाँ पे पोर्शन आ गया कि यूजर की लॉयल्टी कैसी है। देन आपका ये क्या पता चला हमें, यूजर का रेट पता चला यहाँ से, हमने देखा भाई यूजर का रेट कैसा है। तो इस तरीके से जब हम बहुत सारे फैक्टर्स को मिला देते हैं तो आपका बिहेवियरल सेगमेंटेशन का ये पर्टिकुलर आपका ब्रेकडाउन होता है। आई होप आपको अब जो क्लैरिटी का लेवल है यार वो बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया होगा, सारी चीज़ें अब आपको समझ में आ गई होंगी बहुत ही अच्छे से। अरे बोलो हाँ फटाफट से, अगर सब कुछ अब आपका एक जैसे बोलते हैं ना, जब हम कोई माला बनाते हैं तो पहले अलग अलग जो मोती होते हैं उसको एक धागे में पिरो दिया जाता है, सारी चीज़ें इस तरीके से आपके माइंड में सेट है क्या, क्लियर हो गया? फटाफट से हाँ बोल देना है, क्लियर है। और एक बार अपने नोट्स को अब एक बार रीड कर लो पूरा पीछे का, तो आपके माइंड में और अच्छे से ये बैठ जाएगा। अच्छा, अब इसी में जो आपका बिहेवियरल सेगमेंटेशन है, इसी में क्या होता है आपका कि आ, कुछ आपके कस्टमर्स नीड एंड बेनिफिट पे सेगमेंट किए जाते हैं, उनका जो बिहेवियर होता है, यानी कि उनको नीड है किसी चीज़ की और जहां उन्हें बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा वो वहां पे वो वैसा प्रोडक्ट लेंगे, ठीक है। ऐसे कस्टमर को भी यहाँ पे सेगमेंट किया जाता है। तो ये एक चीज़ ये भी याद रखना, नीड एंड बेनिफिट के जो सेगमेंटेशन है या फिर ये जो एक ग्रुप है, ये भी आपका बिहेवियरल सेगमेंटेशन में आता है, क्योंकि एक देखो सपोज करो यहाँ पे मैं हूँ ए, एक है बी, हम ये दोनों हम दोनों दोस्त हैं और बेसिकली ए और बी क्या करते हैं, जैसे इनको खाने की नीड है, इनको कुछ खाना है, तो ये क्या करेंगे, जिस भी ब्रांड का यहाँ पे उनको कम मिलेगा, ऑफर मिल जाएगा, या फिर सपोज करो ऐसा हो गया इनको ऑफर मिला कि आपको आ, हाँ इनको क्या ऑफर मिला कि आप अगर एक प्लेट खाना लेते हो आपको उसके साथ एक प्लेट खाना फ्री मिलेगा, तो वो वहाँ पे चले जाएंगे क्योंकि यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है इनको, ठीक है ना। तो एक प्लेट ये खा लेगा, एक प्लेट ये खा लेगा, तो बेसिकली इनकी नीड भी हो रही है पूरी और इनको जहाँ बेनिफिट मिलेगा ये जाके वहाँ से अपना प्रोडक्ट लेके आ जाएंगे, ठीक है। तो ये भी इनका बिहेवियर कैसा है, जहाँ बेनिफिट मिलेगा वहाँ वाला इनका बिहेवियर है। तो जो मार्केटर होंगे इनसे इसी तरीके से अप्रोच करेंगे, इनको दिखाएंगे हम आपको बहुत सारा बेनिफिट दे रहे हैं, आपकी नीड भी पूरी होगी और हम आपको बेनिफिट भी पूरा का पूरा देंगे। अरे बोलो हाँ बात क्लियर है, तो ये वाली भी ठीक है। तो ये अब आपका जो बिहेवियरल सेगमेंटेशन है ये पूरा खत्म हो गया, यानी कि हमारे जितने भी सेगमेंटेशन हमें करने थे कस्टमर्स के, ठीक है ना, या फिर कंज्यूमर के हमें जो सेगमेंटेशन करने के बेस थे वो पूरा का पूरा आपका कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको दो अलग टाइप के सेगमेंटेशन का बेस बता रहा हूँ। देखो बेस जो होते हैं वो टोटल चार ही होते हैं, बट कभी-कभी क्या होता है, मैंने आपको बोला भी था अगर आपको याद हो ऊपर, तो दो टाइप के सेगमेंटेशन को एक साथ मिला के हम काम कर रहे होते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको एग्जाम्पल दूं तो आ, इनको यार आ, देखो ऐसे लिखो, यहाँ पर आपकी ये हाइब्रिड अप्रोच कहा जाता है, नहीं क्या बोला जाता है, हाइब्रिड अप्रोच, क्लियर है। तो इसमें होता क्या है, हमने दो सेगमेंटेशन को एक साथ मिला दिया। एक हमने क्या मिला दिया, डेमोग्राफिक, क्या मिलाया जाता है, डेमोग्राफिक, और इसके साथ में आपका साइकोग्राफिक, ठीक है, डेमोग्राफिक और साइकोग्राफिक अप्रोच, इन दोनों को जब एक साथ मिला दिया जाता है तब आपकी बनती है हाइब्रिड अप्रोच, ठीक है ना। ये दो टाइप की होती है, एक तो होती है आप डेमोग्राफिक और साइकोग्राफिक को मिला दो, दूसरा क्या होता है कि आप अपना ये जोग्राफिक के साथ डेमोग्राफिक को मिला दो, ठीक है। जोग्राफिक के साथ आप क्या करोगे, डेमोग्राफिक को मिला दोगे, तो ये दो टाइप की आपकी हाइब्रिड अप्रोच बनती है। ये याद रखना कि साइकोग्राफिक और जोग्राफिक ये कोई भी सेगमेंट, ये आपकी हाइब्रिड अप्रोच नहीं होती है, ठीक है। या तो आपका डेमो और साइको मिलेंगे या फिर आपका जियो और डेमो मिलेंगे, ठीक है। ये याद रखना अच्छे से, हाइब्रिड अप्रोच दो टाइप की ही होती है, क्लियर है। अब इससे होता क्या है बेसिकली कि आपका एक काफ़ी अच्छा रिजल्ट निकल के आ पाता है, या फिर मार्केटर्स थोड़ा सा और अच्छे से अपना जो मार्केट है उसको टारगेट कर पाते हैं, ठीक है। इनके ये इतना सही इसके बारे में याद रखो, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना। और एक चीज़ याद रखना, मैंने आपको कॉस्मेटिक्स वाला जो क्वेश्चन पूछा था कॉस्मेटिक्स का, ठीक है, उसमें आंसर आपका डेमोग्राफिक था, लेकिन अगर आपको ऑप्शन में डेमोग्राफिक और साइकोग्राफिक ये दोनों दे रखे होते, एक आपको दे रखा होता यहाँ पे कौन सा वाला ऑप्शन, एक आपको दे रखा होता डेमोग्राफिक, दूसरा ऑप्शन दे रखा होता डेमोग्राफिक और साइकोग्राफिक हाइब्रिड अप्रोच, तो आपको ये सेकंड वाले पे जाना था, ठीक है। लेकिन मैंने जो कल ऑप्शंस दिए थे उसमें क्या था, डेमोग्राफिक था, सोशल क्लास था, एंड इसके अलावा दो ऑप्शन और थे। तो याद रखना ऐसे केस में आपको हमेशा डेमोग्राफिक पे जाना है। जो बच्चे सोशल क्लास को सिलेक्ट किया जिन बच्चों ने, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि सोशल क्लास जो है वो बेस नहीं है। अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो उस क्वेश्चन में लिखा है कि बेस कौन सा है, बेस तो चार ही होते हैं ना, सोशल क्लास कोई बेस नहीं होता, ये तो उसके अंदर एक फैक्टर है, ठीक है ना, ये एक फैक्टर है, जबकि जो बेस है वो कौन सा होता है, डेमोग्राफिक होता है। क्लियर है, इसलिए आपको डेमोग्राफिक पे जाना था। मेरी बातें आपको समझ में आ गई क्या? बोलो फटाफट से हाँ। एंड ये आपका पूरा का पूरा एक टॉपिक यहाँ पे फिनिश होता है। देन कल मिलते हैं और आगे की चीज़ों के साथ और इसको धीमे धीमे फिनिश कर डालेंगे, ठीक है। और बाकी आपको एमसीक्यूज एंड काफ़ी सारी नई चीज़ें मिलने वाली हैं। करंट अफेयर भी आपको मंथली करंट अफेयर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे कि हर मंथ से अभी आपका पिछला अगस्त गया है ना, तो अगस्त के टॉप हंड्रेड एमसीक्यूज करा दिए जाएंगे, या फिर किसी तरीके से आपको धीमे धीमे ऐसे ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होती हैं वो करवा दी जाएंगी। तो इसके बारे में टेंशन मत लो, बहुत सारी चीज़ें करवा रहे हैं यार, और you know बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए। एटलीस्ट आप भी उसमें अपनी मेहनत करो, अच्छे से सिलेक्शन लेके आओ, फिर बताओ भाई ये रिजल्ट रहा है, फिर मिलेंगे। और हाँ, एक चीज़ और, एक अनाउंसमेंट कर रहा हूँ अभी आपके लिए, ठीक है। एक अनाउंसमेंट है, जिसके भी नाइन्टी, नाइन्टी फाइव प्लस मार्क्स आएंगे ना, उसके लिए एक एक पिज़्ज़ा मेरी तरफ से, ठीक है। एक एक पिज़्ज़ा आप, आपको जहाँ भी हो, आप जिस भी जगह रहोगे ना, वो पिज़्ज़ा मैं ऑर्डर करूँगा, ठीक है। लेके आओ नाइन्टी फाइव मार्क्स एग्जाम में, क्लियर है, जो आपका एग्जाम होगा। उसके बाद आपको पार्टी मेरी तरफ से, ठीक है। चलो, तो अच्छे से मेहनत करो एटलीस्ट, और बहुत अच्छे से पढ़ना है यार, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, जी जान लगा दो। ट्वेंटी डेज हैं, ये कुछ नहीं सोचना कि मैंने पहले क्या किया नहीं किया, मेरा कितना है कितना नहीं है। अगले जो ट्वेंटी डेज होने वाले हैं ना, twenty days, nineteen to twenty days जो हैं आपके, ये आपके हाथ में है, इनका ऐसा यूज करोगे और कोई कर ही ना पाए, ठीक है। अपना लेवल बेस्ट दे दो, और जब आप अपना लेवल बेस्ट दोगे ना तो अल्टीमेटली आप बहुत लोगों से आगे निकल जाओगे। अपने आप से कंपटीशन करो और साथ वालों से कंपटीशन मत करो। कभी भी पीयर में नहीं आना है, ठीक है ना। पीयर हो गया, पीयर प्रेशर हो गया, इसमें कभी मत आना। आप अपना बेस्ट दो ना, अपना हमेशा अपने आप को कंपैरिजन करो कि मैं यहाँ पे लेक कर रहा हूँ, कहाँ कैसे मुझे चीज़ों को आगे बढ़ाना है, कैसे नहीं बढ़ाना है। और आज का आपका टारगेट क्या रहेगा भाई, आज आपको मैथ में परसेंटेज प्लस आपका एस आई सी आई ये पूरा रिवाइज करके आना है, ठीक है। आज ही आज में जब हम अगली बार मिलेंगे ना फाइव पी एम को, तो आपको ये सारा कंप्लीट करके आना है एनी हाउ. इसके मैं कुछ क्वेश्चंस भी डलवा दूंगा फाइव टू टेन परसेंटेज और एस आई सी आई के अच्छे खासी, ठीक है, कल तक वो भी आपको करने हैं। क्लियर हो गई मेरी बात? अच्छे से पढ़िए यार, जी जान लगा दो ना, आपके पास है ही क्या, खोने को कुछ नहीं है, पाने को बहुत कुछ है, ठीक है। डरते किस बात से हो? डरते तो वो हैं जिनके पास बहुत कुछ खोने को, खोने को क्या है आपके पास, कुछ भी नहीं है। तो एटलीस्ट पूरा जी जान लगा दो, कुछ मत करो यार। आपको सोना है ना, मत सो, पाँच घंटे सो, नींद आ रही है तो खुद को थप्पड़ मार के पानी से मुंह धो लो, ठीक है ना। करना पड़ता है, स्ट्रगल करना पड़ेगा, जितनी मेहनत करोगे उतना ही ज्यादा आप सक्सेस के करीब जाओगे। अगर आप सोच रहे हो कोई शॉर्टकट मिल जाएगा आपको मेहनत का, नहीं मिलेगा। शॉर्टकट मिलेगा तो नीचे गिरोगे, ठीक है ना।
इसीलिए बोल रहा हूँ अच्छे से मेहनत करो, बहुत ज़्यादा टाइम होता है, हर दिन में चौबीस घंटे होते हैं, ठीक है ना। इन चौबीस घंटे में से अगर आप अपने लिए थर्टीन आवर्स भी यूटिलाइज कर पाते हो तो वो आपको बहुत बेनिफिट देगा। अच्छे से पूरा एक स्ट्रेटजी करके आपको अपने कर, तैयार करते जाना है सारी चीज़ों को, ठीक है। अपना बेस्ट दो और कुछ भी टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। खैर अब इस सेशन को यहीं पे एंड करूंगा। जो भी आपके फर्दर अनाउंसमेंट होंगे वो आपको मिलते जाएंगे। और क्या है भाई, हाँ, और टेस्ट सीरीज को यार आपको ना पता नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे बच्चे हैं जो टेस्ट सीरीज को, क्यों टेस्ट सीरीज की जाती है, टेस्ट देने का मतलब क्या होता है, क्या उसमें चीज़ें देखनी होती हैं, आपको यही नहीं पता। एक छोटा सा मैं चार पाँच मिनट का सेशन बनाऊंगा कि टेस्ट सीरीज से आपको कैसे सीखना है, उससे आपको अपने आप को इंप्रूव कैसे करना है, ये तो पता होना चाहिए ना, ठीक है। मैं ये करता हूँ यार, एक सेशन आपको अगले नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में मिल जाएगा। तो खैर अब सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.